अजूबे जिन्होंने वैग्यानिकों को कर रखा है है हैरान। इस धर्ती पर अब तक हुई पुरातात्विक खोजों में से इस खोज ने वैग्यानिकों को सबसे ज्यादा हैरान किया है। अमेरिका में सन 1934 में 140 मिलियन साल पुरानी लाइमस्टोन की चटानों में एक लोही की हटोडी मिली। जब वैग्यानिकों ने इसका प्रयोक्षाला में अध्यन किया तो वो दो कारणों से हैरान रह गए। पहला की हथोडे में लगा हुआ लकडी का हैंडल अंदर से कोईला बन चुका था, यानि कि वो कई मिलियन साल पुरानी थी। दूसरा हैरान करने वाला कारण लोही की एकदम शुध अवस्था थी। इतना शुध लोहा धर्ती की किसी भी खदान से आज तक नहीं निकला है। लोहे की शुधता का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि 1934 में उसे चट्टान से निकलते वक्त खरूंच लगी थी पर 80 साल बाद तक भी उस पर जंग लगने के कोई लक्षन नहीं है। वैग्याने के सहथोड़े का अनुमानित समय 145 से 60 मिलियन साल पूर्व मानते हैं। यानि की करोडों साल पूर्व जबकी मानव जाती ने 10,000 साल पहले ही इस तरह के ओजार बनाना सीखा है। प्राचीन रॉकेट जहाज ये जापान की एक गुफा में बनी प्राचीन पेंटिंग है। बताया जाता है कि ये पेंटिंग 5000 इसा पूर्व की है। खोचकरताओं के जहन में ये सवाल अभी भी बना हुआ है कि क्या प्राचीन काल में इस तरह का कोई विमान था। अगर नहीं तो फिर इसे क्या सोचकर बनाया गया होगा। चीनी मुझेक लाइन्स इस विचित राकृती के बारे में ज्यादा जानकारी उपलब्ध नहीं है। चीन के गांसु शेंग के रेगिस्तान में ये लकीरे बनी हुई हैं। अंग्रेजी में इसे चीनी मुझेक लाइन्स कहा जाता है। कुछ आंकरे बताते हैं कि 2004 में इन को खींचा गया था। एहम बात ये है कि ये लकीरे मोगाओ की गुफा के आसपास बनाई गई हैं जिसे वर्ल्ट हेरिटेज साइट का दरजा प्राप्त है। दिल्चस्प पहलू यह है कि चट्टान के उबर खाबर होने के बाद भी लंबे अरसे से लकीरे बिलकुल सीधी ही हैं। सहारा रेगिस्तान में पत्थरों से बना खगोलिय धाचा। सहारा के सुदूर रेगिस्तान में इस्तित पत्थरों का यह धाचा दुनिया के सबसे बड़े रहेसियों में से एक है। पता चला है कि यह खगोल शास्त्र और ज्योतिश से संबंधित थे। सवाल यह है कि इतनी शताब्दियों पहले उन लोगों ने इतना विकास कैसे कर लिया था। तब वे इसका इस्तेमाल किस तरह करते थे यह आज भी एक रहेस्य बना हुआ है। पेंच सनलगन था। भूवेग्यानिकों के मुताबिक यह पत्थर तीन सो मिलियन, तीस करोड साल पुराना है। तब न तो कोई प्रबुद प्रजाती हुआ करती थी और नहीं धर्ती पर डाइनसो हुआ करते थे। पत्थर के बीच लोहे का पेंच साफ दिखाई पड़त थी खुदाई के दौरान मिली पत्थर की गुडिया। इसे मानव हाथो द्वारा बनाया गया है। पत्थर की ये गुडिया 320 फीट की गहराई में खुदाई के दौरान मिली थी। इसे देखता बंदाजा लगाया गया की दुनिया में मानव जाती के अस्तित्व में आने क के बाद शायद इस गुरिया को बनाया गया होगा हाला कि परदे के पीछे की सच्चा अभी भी अबूज रहे से बनी हुई है